दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि अमेरिका भारत को अपने फाइटर एयरक्राफ्टों को बेचने को लेकर काफ़ी अधिक उत्साहित है। इवन लंबे समय से अमेरिका के द्वारा भारत के अलग अलग टेंडर में अपने एयरक्राफ्टों का ऑफ़र किया जा रहा है और इवन 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर में भी अमेरिका के द्वारा करीब करीब तीन अलग अलग एयरक्राफ्टों का ऑफ़र किया जा चुका है। पर पिछले कुछ सालों में एफ़ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों को लेकर भी काफ़ी चर्चा हो रहा है और कुछ रिपोर्टों में ये भी क्लेम किया गया था कि शायद अमेरिका भारत के सामने एफ़ थर्टी फाइव फाइटर एयरक्राफ्टों को लेकर भी ऑफ़र रखे। पर दोस्तों, इन चर्चाओं के दरमियान अब रिपोर्टों में क्लेम किया जा रहा है कि अमेरिका भारत को एफ थर्टी फाइव फाइटर एयरक्राफ्टों को बेचना नहीं चाहता है, बल्कि अमेरिका चाहता है कि भारत अमेरिका से F-21 जैसे पुराने और बेकार एयरक्राफ्टों को परचेज करे। हाल ही में कुछ मीडिया रिपोर्टों में क्लेम किया गया है कि एफ़ ट्वेंटी टू और एफ़ थर्टी फाइव जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों को निर्माण करने वाले अमेरिकी कंपनी मतलब लॉकहीड मार्टिन का जो करंट फोकस है, वो 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के अंतर्गत भारत को F-21 बेचने को लेके है। और रिपोर्टों में यह भी क्लेम किया जा रहा है कि लॉकहीड मार्टिन भारत को फिफ्थ जनरेशन के एडवांस एयरक्राफ्ट देने में इंटरेस्टेड नहीं है और केवल मात्र अपने F-21 एयरक्राफ्टों को ही बेचना चाहता है। हालाँकि दोस्तों, आप लोगों के जानकारी के लिए यह भी बता दूँ कि ना अब तक कभी लॉकहीड मार्टिन के तरफ़ से और ना ही अमेरिकी गवर्नमेंट के तरफ़ से ऑफिशियली इस बात का ज़िक्र किया गया था कि अमेरिका भारत को F-35 fighter aircraft बेचेगा। और इवन भारत के तरफ़ से भी ऑफिशियली कभी भी इस बात को एक्सेप्ट नहीं किया गया कि अमेरिका एफ़ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों को बेचना चाहता है। बेसिकली देखा जाए तो एफ़ थर्टी फाइव फाइटर एयरक्राफ्टों को लेके जो अफवाह था उसका शुरुआत साल 2018 में हुआ था और साल 2023 में जब पहली बार लॉकहीड मार्टिन अपने एफ थर्टी फाइव फाइटर एयरक्राफ्टों को भारत में लाया था तो ये खबर और अधिक चर्चा में आ गया। हालाँकि कई सारे एक्सपर्टों का अभी भी मानना है कि लॉकहीड मार्टिन के एफ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों को भारत में लाने के पीछे अमेरिका का असल मकसद था कि भारत एफ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों को लेकर कोई बड़ा डिसीज़न ले। अब साल 2018 में देखा जाए तो पहली बार की तरह कई सारे मीडिया हाउसेज में ये क्लेम किया गया कि शायद भारत के सामने अमेरिका एफ थर्टी फाइव फाइटर एयरक्राफ्टों का प्रस्ताव रख रहा है। पर तब के इंडियन एयरफोर्स के chief retired air chief marshal V S Dhanoa के तरफ़ से तभी ये कह दिया गया था कि इंडियन एयरफोर्स के एक्विजिशन प्लान में फ़िलहाल एफ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों का कोई जगह नहीं है। हालाँकि दोस्तों, इसके बाद करीब करीब पाँच साल तक रुक रुक के अलग अलग मीडिया में कई बार एफ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों को लेकर चर्चा किया गया और इवन अमेरिका के military attache rear admiral Michael L Brecker के एक बयान को कोट करते हुए भी कई सारे मीडिया रिपोर्ट में ये क्लेम किया गया था कि भारत और अमेरिका के बीच में एफ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों को लेकर चर्चा हो रहा है, लेकिन ये चर्चा काफ़ी इनिशियल स्टेज में है। पर दोस्तों, साल 2030 में जब एफ थर्टी फाइव एयरक्राफ्ट पहली बार की तरह भारत में आया, तब असल में इस तरीके के अफवाहों को काफ़ी दम मिला और इसी चीज़ को कोट करते हुए अलग अलग एक्सपर्ट और अलग अलग मीडिया हाउसेज में ये क्लेम करना शुरू किया गया कि शायद भारत अब एफ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों को खरीदे।
जबकि दोस्तों F-21 एयरक्राफ्टों को लेके अगर लॉकहीड मार्टिन कंपनी के प्रस्ताव को देखा जाए तो आप लोगों को बता दूं कि एयरक्राफ्टों के रिलेटेड लॉकहीड मार्टिन के दावे तो काफी बड़ा बड़ा है, लेकिन हकीकत को देखा जाए तो F-21 कुछ और नहीं बल्कि एफ़ सिक्सटीन एयरक्राफ्टों के ही एक मॉडर्नाइज वर्जन है। पिछले बार 126 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर में या फिर कह तो M M R C A tender में अमेरिका की तरफ से एफ़ सिक्सटीन वी एयरक्राफ्टों को या फिर कह तो एफ़ सिक्सटीन ब्लॉक सेवेंटी सेवेंटी टू एयरक्राफ्टों का ऑफर किया गया था, पर अमेरिका के एफ़ सिक्सटीन एयरक्राफ्ट ना टेंडर को क्लियर कर सका और ना ही टेक्निकल राउंड को क्लियर कर सका। और इसी चीज को देखते हुए अब अमेरिका के द्वारा F-21 एयरक्राफ्टों का प्रस्ताव किया गया है और लॉकहीड मार्टिन कंपनी का दावा यह है कि F-21 aircraft F thirty five और एफ ट्वेंटी टू जैसे एयरक्राफ्टों के कई सारे कंपोनेंटों से लैस है। खास करके एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले रडार को लेकर दावा किया जा रहा है कि ये स्टेल्थ एयरक्राफ्टों के रडार से ही इंप्रेस होकर बनाया गया है और ये भारत के स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट के लिए है। पर वहीं पे आप लोगों को ये भी बता दूं कि लॉकहीड मार्टिन के F-21 एयरक्राफ्टों को लेके चाहे जितने भी बड़े बड़े दावे हो, भारत के एक्सपर्टों को लेके इन दावों को उतना महत्व तो नहीं दिया जा रहा है और अब तक कोई भी एक्सपर्ट्स की तरफ से F-21 एयरक्राफ्टों के रिलेटेड सपोर्ट में कोई बयान नहीं आया। दूसरी तरफ इस बार अमेरिका केवल लॉकहीड मार्टिन के F-21 जैसे एयरक्राफ्टों को लेके ही टेंडर में आगे नहीं बढ़ रहा है, बल्कि सबसे अधिक एयरक्राफ्ट मतलब करीबन तीन एयरक्राफ्टों का ऑफर अमेरिका के तरफ से किया गया है, जिनमें से बाकी दो एयरक्राफ्ट बोइंग कंपनी के तरफ से बनाया गया है और इन एयरक्राफ्टों में एफ ए एटीन सुपर हॉर्नेट जैसे एयरक्राफ्ट भी है और एफ फिफ्टीन ई एक्स जैसे हैवीवेट एयरक्राफ्ट भी है। हालांकि एफ ए एटीन सुपर हॉर्नेट भी पिछले बार के टेंडर में हार चुका है और नेवी के 26 एयरक्राफ्टों के टेंडर में भी ये राफेल के सामने हार चुका है। मतलब एक तरीके से आप कह सकते हैं कि इस टेंडर में नए एयरक्राफ्ट के रूप में केवल एफ फिफ्टीन ई एक्स है और अमेरिका का होप भी एफ फिफ्टीन ई एक्स को लेके है। जबकि दूसरी तरफ अगर एफ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो फिलहाल भारत की तरफ से किसी भी फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेके कोई भी इरादा तो नहीं था, लेकिन अगर अमेरिका एफ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों को एम आर एफ ए टेंडर के अंतर्गत मतलब 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर के अंतर्गत ऑफर करता तो शायद भारत इसको लेके सोच सकता था। पर दोस्तों यहाँ पे कई तरीके के ऐसे शर्त है जो कि अमेरिका को एफ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों को लेके आगे बढ़ने से रोक लगाता, क्योंकि एम आर एफ ए टेंडर के अंतर्गत भारत उन्हीं एयरक्राफ्टों को खरीदेगा जो ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी और मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के अंतर्गत भारत में बनेगा। और मुझे नहीं लगता है कि कभी भी अमेरिका एफ थर्टी फाइव जैसे एयरक्राफ्टों को भारत में बनाने के लिए तैयार होगा। जबकि दूसरी तरफ भारत के एम आर एफ ए टेंडर का भी एक स्पेसिफिक बजट है, जबकि एफ थर्टी फाइव दुनिया के सबसे महंगे तरीन एयरक्राफ्ट होने के वजह से स्पेसिफिक बजट से संपूर्ण रूप से बाहर होगा। और दोस्तों तीसरा सबसे बड़ा बात यह है कि अगर भारत 114 के संख्या में एफ थर्टी फाइव या किसी भी अन्य फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट को खरीदता है तो इससे सबसे बड़ा इफेक्ट ए एम सी ए एयरक्राफ्टों के ऊपर पड़ेगा और इससे ए एम सी ए एयरक्राफ्टों के प्रोजेक्ट केवल मात्र स्लो ही नहीं होगा बल्कि इसे लेके आवश्यक बजट के ऊपर भी असर पड़ेगा। अब रहा अमेरिका के लॉकहीड मार्टिन कंपनी के तरफ से F-21 एयरक्राफ्टों को लेके प्रयास, तो आप लोगों को बता दूं कि मुझे नहीं लगता है कि ये प्रयास में अमेरिका को फायदा मिलेगा। हालांकि अमेरिका के प्रयास में एफ फिफ्टीन ई एक्स एयरक्राफ्टों को लेके थोड़ा बहुत पॉजिटिविटी है, लेकिन अमेरिका के इस प्रयास में सबसे बड़ा बाधा फ्रांस के राफेल एयरक्राफ्ट ही होगा, क्योंकि ये राफेल एयरक्राफ्ट केवल मात्र ताकतवर तरीन और मॉडर्न तरीन एयरक्राफ्ट ही नहीं है, बल्कि डैसॉल्ट एविएशन भारत के कई सारे शर्तों को मानने के लिए भी तैयार है और दूसरी तरफ़ अमेरिका के जैसे फ्रांस मौका मिलने पे धोखा नहीं देता है। अब दोस्तों, अमेरिका के धोखे के प्रवृत्ति को देखते हुए भी यही लग रहा है कि अगर अमेरिकी एयरक्राफ्ट भारत के टेंडर को जीत भी देता है, तब भी अमेरिकी एयरक्राफ्टों को लेकर संभावनाएँ कम होगा, क्योंकि आखिरी वक्त में जाके अमेरिका शर्तों को मानने से आइदर इनकार करेगा या फिर ऐसा कुछ अनाकनी करेगा जो भारत को मुश्किलों में डाले। और इसी वजह से मेरा मानना यह है कि हथियारों को लेकर जितना कम से कम डिपेंडेंसी अमेरिका के ऊपर होगा, उतना ही भारत के लिए अच्छा होगा। अब दोस्तों चलिए थोड़ा जानते हैं कि अमेरिका की एफ़ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों का क्या क्षमता है। फ़िलहाल देखा जाए तो एफ़ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों को दुनिया के सबसे ताकतवर तरीन एयरक्राफ्ट के रूप में देखा जाता है और ये दुनिया का एकमात्र ऐसे फिफ्थ जनरेशन के स्टेल्थ एयरक्राफ्ट है जो एक्सपोर्ट मार्केट में अवेलेबल होने के साथ साथ सिंगल इंजन का भी है। रिपोर्टों के मुताबिक लॉकहीड मार्टिन कंपनी की तरफ़ से अब तक ऐसे 1000 से भी अधिक एयरक्राफ्टों का निर्माण किया जा चुका है और इन एयरक्राफ्टों का टोटल तीन वेरिएंट है, जिनमें एफ़ थर्टी फाइव ए इसके स्पेसिफिक एयरफोर्स वेरिएंट है जो अगस्त 2016 में अमेरिकी एयरफोर्स में शामिल किया गया था, जबकि एफ़ थर्टी फाइव बी इसके short take off and vertical landing variant है, जिसे जुलाई 2015 में अमेरिकी मरीन कोर में शामिल किया गया था। और तीसरा variant F thirty five C navy के कैरियर बेस्ड वेरिएंट है, जिसे फरवरी 2019 में नेवी के बेड़े में शामिल किया गया था। हालाँकि इसके अतिरिक्त एक इजराइल स्पेसिफिक वेरिएंट को भी बनाया गया है, जिसे कि एफ़ थर्टी फाइव आई कहा जाता है। वहीं पे दोस्तों आप लोगों को यह भी बता दूँ कि एफ़ थर्टी फाइव फाइटर एयरक्राफ्टों को फ्लाई करने के लिए केवल मात्र एक क्रू मेंबर का आवश्यकता होता है और इसका कोई स्पेसिफिक ट्विन सीटेड वेरिएंट नहीं है। इन एयरक्राफ्टों का लंबाई 15.7 मीटर मतलब 51.4 फीट है, जबकि विंग स्पैन करीबन 11 मीटर मतलब 35 फीट है। एयरक्राफ्ट का हाइट 4.4 मीटर मतलब 14.4 फीट है, तो वहीं पे एयरक्राफ्ट का विंग एरिया करीबन 43 मीटर स्क्वायर मतलब 460 स्क्वायर फीट है। एयरक्राफ्ट की एम्प्टी वेट अगर देखा जाए तो ये 13,290 किलोग्राम है और ग्रॉस वेट 22,471 किलोग्राम है, जबकि एयरक्राफ्ट के मैक्सिमम टेक ऑफ़ वेट करीबन 29,900 किलोग्राम और फ्यूल कैपेसिटी इंटरनली करीबन 8,278 किलोग्राम है। एयरक्राफ्ट में एक ताकतवर तरीन Pratt Whitney F one thirty five P W one hundred afterburning turbofan engine का उपयोग किया गया है, जिसका ड्राई थ्रस्ट 125 किलोन्यूटन और मैक्सिमम आफ्टरबर्निंग थ्रस्ट करीबन 191 किलोन्यूटन है। दोस्तों इन एयरक्राफ्टों की अगर रफ्तार को देखा जाए तो हाई ऑल्टीट्यूड में इसका अधिकतम रफ्तार मार्क 1.6 और लो ऑल्टीट्यूड मतलब सी लेवल में अधिकतम रफ्तार मार्क 1.06 है, जबकि रेंज करीबन 1500 नॉटिकल माइल या फिर कहे तो 2800 किलोमीटर है, जबकि कॉम्बैट रेंज इंटरनल फ्यूल के साथ एक किलोमीटर या फिर एयर टू एयर कॉन्फ़िगरेशन में एक किलोमीटर है। एयरक्राफ्ट करीब करीब 50,000 फीट या फिर कहे तो 15 किलोमीटर के ऑल्टीट्यूड में जा सकता है और हथियार के रूप में इसमें एक 25 मिलीमीटर के G U twenty two A four barrel rotary cannon का उपयोग किया गया है। जबकि इसके अलावा ये इंटरनली चार वेपन स्टेशन और एक्सटर्नली छह वेपन स्टेशन से लैस है, जिसके सहारे इंटरनली 2600 किलोग्राम और एक्सटर्नली 6800 किलोग्राम के हथियारों को कैरी किया जा सकता है। मतलब एयरक्राफ्ट के पास टोटल 8200 किलोग्राम के वेपन कैरिंग कैपेबिलिटी है और इन वेपनों में एयरक्राफ्ट के द्वारा M nine X Sidewinder, M one twenty AMRAAM, M one thirty two S RAM जैसे एयर टू एयर मिसाइलों का इस्तेमाल किया जा रहा है, जबकि आने वाले समय में इसमें M two sixty J T A M और मिटियोर जैसे मिसाइलों को भी इंटीग्रेट किया जाएगा। जबकि इसके अलावा aircraft A G M eighty eight G, A G M one fifty eight, A G M one seventy nine जैसे एयर टू सरफेस मिसाइलों से लैस है और इसमें स्पीयर और स्टैंड ऑफ अटैक म्यूनिशन को भी इंटीग्रेट किया जा रहा है। एंटीशिप मिसाइल के रूप में एयरक्राफ्टों में A G M one fifty eight C और ज्वाइंट स्टैक मिसाइलों को इंटीग्रेट करने का काम किया जा रहा है। तो वहीं पे बॉम्ब्स के रूप में इसमें joint direct attack munition, PVA, precision guided bomb के रूप में A G M one fifty four, G B U thirty nine small diameter bomb, G B U fifty three B storm breaker जैसे बॉम्ब का उपयोग किया जाता है, जबकि कुछ मॉडल में बी सिक्सटी वन मोड ट्वेल्व जैसे परमाणु हथियारों को भी इंटीग्रेट किया गया है। अब दोस्तों एफ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों के एवियोनिक्स को अगर देखा जाए तो इसमें A N A P G eighty one और A N A P G eighty five जैसे active electronical scan array radar, A N A A Q forty electro optical targeting system, A N A A Q thirty seven electro optical distributed apparatus system, A N A S Q two thirty nine Barracuda electronic warfare और electronic counter measure system, A N A S Q two forty two C N I suite जैसे इक्विपमेंटों का इस्तेमाल किया गया है। तो दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि अगर लॉकहीड मार्टिन केवल मात्र F-21 एयरक्राफ्टों को लेके आगे बढ़ता है तो इससे क्या लॉकहीड मार्टिन को एम आर एफ ए टेंडर मतलब 114 फाइटर एयरक्राफ्टों के टेंडर में किसी भी तरीके से कोई भी फायदा मिल सकता है या नहीं? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यही पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।